Rajasthan में अब किसी भी पूर्व मुख्यमंत्री को किसी भी तरह की सुविधा नहीं मिलेगी। हमारे साथ हैं विमल चौधरी, जिनसे बातचीत करते हैं कि इन लोगों ने हाईकोर्ट में याचिका लगाई थी और हाईकोर्ट ने जो सुविधाएं दी, दी गई थी पूर्व मुख्यमंत्री की वो सब खत्म कर दिया है। क्या कहा हाईकोर्ट ने?
हाईकोर्ट ने इसे असंवैधानिक मान लिया। ऐसा है कि राजस्थान भारत का संविधान आर्टिकल 164 5 केवल राज्य सरकारों के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, मिनिस्टर्स हैं और एमएलए हैं, उनकी सुविधाओं का, उनकी तनख्वाह का डिटरमाइन करने का अधिकार देता है राज्य सरकारों को। उसी के तहत rajasthan minister salaries act 1956 पास किया गया था। उसी के तहत राज्य विधानसभाओं में उनकी सुविधाएं या उनके टी ए डी ए बढ़ाए जाते हैं, उसके तहत पास किया जाता है। लेकिन पिछली सरकार में माननीय मुख्य, मुख्यमंत्री वसुंधरा जी थी, उन्होंने इस एक्ट में अमेंडमेंट करके सेवन डबल बी और साथ में ग्यारह ख जोड़ दिया गया, जिसके तहत पूर्व मुख्यमंत्री जिन्होंने पाँच साल राज किया, बड़ा होशियारी किया, अरे मुख्यमंत्री तो चाहे एक साल का हो चाहे दो साल का मुख्यमंत्री रहेगा, लेकिन चूंकि ये सुविधा सब मुख्यमंत्रियों को नहीं मिल जाए तो उन्होंने अपना फायदा देखते हुए, चूंकि उन्होंने पाँच साल राज किया, तो इसी को देखते हुए उन्होंने ये प्रोविजन किया कि जो साल, जो पाँच साल तक मुख्यमंत्री जिन्होंने राज किया है उनको ये सुविधा दी जाएगी। आजीवन बंगला, वेल फर्निश, प्राइवेट सेक्रेटरी, दो स्टेनोग्राफर, एक फर्स्ट ग्रेड का बाबू, तीन चपड़ासी और तीन चौबीस घंटे का ड्राइवर, इस प्रकार लगभग दस लोगों का स्टाफ उनकी सुविधा में रहेगा। और ये भी प्रोविजन दिया गया है जो गाड़ी मिलेगी इनको चौबीस घंटे के लिए मिलेगी और न केवल स्वयं के लिए बल्कि पूरा परिवार, फैमिली के लिए, जो पूरे भारत भ्रमण कर सकता है। टेलीफोन सुविधा, कम्युनिकेशन सुविधा, गार्डनर और फैसिलिटी जो सिक्योरिटी वो तो अलग है, इसमें करोड़ रुपया खर्च होता है, वो सुविधा इनको दे दी। और साथ में ये भी लिखा है उन्होंने कि पूर्व मुख्यमंत्री जिन्होंने पाँच साल राज नहीं किया है उनको भी ये सुविधा जारी रहेगी, जैसे जगन्नाथ पहाड़िया हैं जिन्होंने दो साल राज किया होगा, उनको हमने संविधान विरुद्ध मानते हुए उच्च न्यायालय के अंदर रिट फाइल की, जिसमें राज्य सरकार को नोटिस जारी किया गया था। इसी बीच में इस केस को डेफर कर दिया गया था। इसलिए कर दिया गया था कि सिमिलर केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा था लोक प्रहरी का उत्तर प्रदेश के मामले को लेकर। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप सारे राज्य सरकारों को, अटॉर्नी जनरल को कहा कि आप नोटिस दीजिए, जो कोई भी अपना इसमें पक्ष रखना चाहता है वो सुप्रीम कोर्ट में आ जाएं। और अटॉर्नी जनरल के सर्कुलर को उच्च न्यायालय में पेश किया गया था। माननीय एन एम लोढ़ा एडवोकेट जनरल थे कि साहब इस मैटर को पेंडिंग रखा जाए, डेफर किया जाए, चूंकि सुप्रीम कोर्ट में मैटर पेंडिंग है सिमिलर, और सुप्रीम कोर्ट ने हमें इन्वाइट किया गया था।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट में बाकी लोग स्टेट की सुविधा खत्म होने के बाद भी यहाँ नहीं की गई थी।
नहीं, मजे की बात है, सुप्रीम कोर्ट में राज्य सरकार को बुलाया, हमारे राजस्थान सरकार की तरफ से कोई वकील नहीं गया गया था।
कोई नहीं गया था, अपना पक्ष नहीं रखा था, सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दिया कि ये एंटाइटल नहीं है। उत्तर प्रदेश के अंदर केवल बंगले का मामला था, हमारे यहाँ एक एडिशन मामला है, हमारे यहाँ ये सुविधा दे दी गई थी, वहाँ के एक्ट में ये प्रोविजन नहीं था कि इनको ये सुविधा मिलेगी, गाड़ी मिलेगी, बंगला मिलेगा, ये नहीं था, केवल एक बंगले के लिए वो गए थे।
अब कब तक खाली करना है इनको?
अब इसके बाद ये ऐसा है कि ऑर्डर हो गया, नैतिकता का तकाजा तो ये स्वयं, ये खुद का ही है कि स्वयं इसको खारिज कर दें, क्योंकि इसका जो अभी vasundhara raje जी को 15 दिसंबर को जो अलॉटमेंट किया था, उसके अंदर जो जीएडीए ने लेटर लिखा, उसमें लिखा कि ये अलॉटमेंट जो है राज्य सरकार के फलाना कोई सर्कुलर उसके तहत किया जाता है, लेकिन this order will remain subject to the decision of the writ petition so and so, हमारा नाम लिखा उसमें। जब डिसीजन हो गया तो ऑटोमेटिकली विड्रॉ लैप्स हो गया।
लेकिन सत्ता में आने के बाद ashok gehlot सरकार ने भी इसकी पैरवी की यहाँ पर,
ये बड़ा दुख है, दुर्भाग्य की बात है, नहीं करना चाहिए था उनको। हालांकि उनके उन्होंने जस्टिफाई किया, वो गलत है। मैं इसको नहीं जा सकती अब तो खुद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी लोक प्रतिनिधि बुला लिया था, उस समय ये नहीं आए, तो अब किस आधार पे किस मुंह से जाएगी?
ये सुप्रीम कोर्ट भी जा सकती है सरकार। Rajasthan High Court ने आदेश दिया है कि rajasthan में पूर्व मुख्यमंत्रियों को दी गई सुविधाएं वापस ली जाती है। ये पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje का 13 सिविल लाइंस निवास स्थान है, जिसे वो मुख्यमंत्री रहते हुए मुख्यमंत्री निवास में बदल दी थी और जब मुख्यमंत्री पद से हटी थी पहली बार तब उन्होंने इस बंगले को चुना था। उस वक्त काफ़ी विवाद हुआ था, बहुत बड़ा बंगला था और उस बंगले को अपने तरीके से उन्होंने पूरा बनाया था। और जब दूसरी बार मुख्यमंत्री बनी तब भी उन्होंने इस बंगले को नहीं छोड़ा था और कहा था कि 13 सिविल लाइन, 13 जो नंबर है उनका लकी नंबर है, इसलिए वो नहीं छोड़ रहे हैं। आ, यहाँ पर तमाम जो स्टाफ हैं, आ, आ, पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje का यहाँ पर अभी हैं। vasundhara raje ने अपने दूसरे कार्यकाल में ये नियम बना दिया था कि जो भी rajasthan के में 5 साल तक मुख्यमंत्री रहे हैं उन्हें बंगले की सुविधा दी जाएगी, 10 लोगों का स्टाफ होगा, गाड़ी होगा, उनके परिवार को और, अ, पूर्व मुख्यमंत्री को पूरे देश में कहीं भी घूमने की सुविधा होगी। इस तरह की सुविधा, अ, अ, को 2017 में, अ, Rajasthan High Court में चैलेंज किया गया था, जहां नई 9 मई को सुनवाई पूरी हो गई थी, मगर फैसला सुरक्षित रख लिया गया था। और आज Rajasthan High Court ने कहा है कि rajasthan जैसे गरीब राज्य के लिए इस तरह की बातें ठीक नहीं है कि पूर्व मुख्यमंत्री इस तरह की सुविधा, अ, का फायदा उठाएं। तो कह सकते हैं कि अब जो 13 नंबर का बंगला है वो, अ, पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje को खाली करना पड़ सकता है। अ, इनके अलावा बगल में, अ, पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व उपराष्ट्रपति भैरों सिंह शेखावत का परिवार रहता है, उनको भी खाली करना पड़ सकता है। इसके अलावा ऊपर से एक, अ, और क्लॉज जोड़ दिया गया था कि, अ, विशेष प्रावधान के तहत पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ पहाड़िया को भी ये सुविधा जारी रहेगी, क्योंकि वो 2 साल तक, राजस्थान में मुख्यमंत्री रहे थे। तो एक तरह से कहें कि जो जिस तरह की सुविधा इन्होंने यहाँ पर ली थी वो सारी सुविधाएं खत्म कर दी गई है। और सबसे बड़ी बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने जब उत्तर प्रदेश के मामले में सभी राज्यों को नोटिस जारी किया था तब राजस्थान से कोई प्रतिनिधि नहीं पहुंचा था और इसके बाद भी ये सुविधाएं सुप्रीम कोर्ट ने जब उत्तर प्रदेश में सारी सुविधाएं पूर्व मुख्यमंत्री खत्म कर दी थी, लेकिन राजस्थान में जारी रखी गई थी। ऊपर से जो ashok gehlot उस समय विपक्ष में थे तो उन्होंने चिट्ठी लिखी थी vasundhara raje को कि आप बताएं क्या करना चाहिए, हमें खाली कर देना चाहिए, रखना चाहिए। लेकिन जब वो मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की, उल्टे हाईकोर्ट में उन्होंने इस विधेयक के पक्ष में पैरवी की, जिसे अधिवक्ताओं ने दुर्भाग्यपूर्ण करार दिया। हालांकि आखिरकार सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आलोक में ही सही Rajasthan High Court ने तमाम तरह की पूर्व मुख्यमंत्रियों की सुविधाएं खत्म कर दी हैं और सभी को अब जल्दी से जल्दी बंगले खाली करने पड़ेंगे। दस लोगों के स्टाफ जो हैं वो लौटाने होंगे, गाड़ियां लौटानी होगी, जो सुरक्षाकर्मी यहां पर हैं उन्हें लौटाना होगा। कैमरामैन संदीप के साथ शरद कुमार, जयपुर।